Hello friends, आज हम लोग Subtraction Of Decimal नंबर सीखेंगे। तो जैसे हम लोग होल नंबर्स में करते हैं वही सेम प्रोसेस हम लोग फॉलो करते हैं। बस ये जो पॉइंट है इसको नीचे ले आते हैं। जैसे मान लीजिए ये दो नंबर है, ये दो नंबर को सब्ट्रैक्ट करना है तो four minus three one, nine minus five four, ये पॉइंट को नीचे ले आएंगे। फिर eight minus six two, two minus one one, तो आंसर है ट्वेल्व पॉइंट फोर वन। मान लीजिए ये दो नंबर को हमें सब्ट्रैक्ट करना है तो पहले इसको हम लाइक Decimals में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे पॉइंट के बाद तीन डिजिट हैं और यहाँ पे दो डिजिट है, तो एक ज़ीरो लगाएंगे ताकि लाइक डेसिमल में कन्वर्ट हो जाए। फिर ऐसे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो six minus zero six, eight minus six two, four से फाइव को सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, यहाँ से एक वन बोरो करेंगे तो फोर्टीन माइनस फाइव नाइन, तो ये फोर्टीन हो जाता है, तो यहाँ पे फाइव रहता है। फाइव से एट सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, उससे पहले हम लोग डेसिमल पॉइंट को नीचे ले आएंगे। अभी फाइव से एट सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते तो वन बोरो करेंगे थ्री से, तो थ्री के जगह पर टू हो जाएगा और वन इधर आ जाएगा, यानी कि फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस एट सेवन और टू माइनस टू ज़ीरो। जैसे हम लोग नॉर्मल होल नंबर्स में करते हैं उसी तरह से हम लोग सब्ट्रैक्शन करेंगे। बस डेसिमल पॉइंट को जहाँ पे डेसिमल पॉइंट है उसको नीचे ले आएंगे। Rest of the process whole number में जैसे करते हैं वही सेम प्रोसेस से ही करेंगे। अभी वर्कशीट फोर के क्वेश्चंस करेंगे। ये सब्ट्रैक्शन के प्रॉब्लम्स है, तो यहाँ पे eight minus six two, point को नीचे ले आएंगे, थ्री माइनस टू वन, यहाँ पे six minus two four, eight minus six two, point को नीचे ले आएंगे, eight minus six two, nine minus two seven. यहाँ पे सिमिलरली सब्ट्रैक्शन जैसे करते हैं नॉर्मली वैसे पॉइंट को बस नीचे ले आएंगे। अभी यहाँ पे वन से थ्री सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, इसलिए एट से एक वन बोरो करेंगे तो ये इलेवन हो जाएगा। इलेवन माइनस थ्री एट, अभी यहाँ पे सेवन रहेगा तो सेवन माइनस सेवन ज़ीरो, पॉइंट को नीचे ले आएंगे, six minus three three, three minus two one.
सिमिलरली यहाँ पर भी eight minus three five, eight minus one seven, two minus one one, point को नीचे ले आएंगे। थ्री से एट सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, वन फाइव से बोरो करेंगे तो थर्टीन माइनस एट फाइव, यहाँ फिर फोर रहेगा। फोर से सिक्स सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, एक वन बोरो करेंगे तो फोर्टीन माइनस सिक्स एट, तो ये आंसर है। यहाँ सेवन माइनस फाइव टू, अभी ज़ीरो से थ्री सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते तो वन एक बोरो करेंगे थ्री से, तो यहाँ पे टू हो जाएगा। तो यहाँ पे टेन, टेन माइनस थ्री सेवन, यहाँ पे नाइन होगा, nine minus two seven, point को नीचे ले आएंगे, nine minus five four, nine minus two seven, यहाँ टू माइनस वन वन, तो ये आंसर है। अभी सेकंड क्वेश्चन करेंगे तो arrange in columns and subtract दिया गया है। ये फर्स्ट क्वेश्चन है। तो ऐसे नॉर्मली हम लोग जैसे करते हैं सब्ट्रैक्शन करने से थ्री पॉइंट टू आता है। एक चीज़ याद रखना है, जहाँ पे लाइक डेसिमल नहीं है उस क्वेश्चन में हमें लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करना होगा नंबर को। ये भी नॉर्मल सब्ट्रैक्शन है। यहाँ देखिए ये three one five point two eight है और ये four eighty six point one nine five है, ये three one five point two eight है। तो एक ज़ीरो ऐड करेंगे लाइक डेसिमल करने के लिए। फिर नॉर्मल जैसे सब्ट्रैक्शन करते हैं, five minus zero, five minus zero five, nine minus eight one, one से टू सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते तो यहाँ से वन बोरो करेंगे तो eleven minus two nine, point को नीचे ले आएंगे। अभी यहाँ पे फाइव रहेगा, five minus five zero, eight minus one seven, four minus three one. Similarly यहाँ पे nineteen point three seven eight है और ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर है, तो इसको दो ज़ीरो लगा के ये दोनों को हम लोग लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। फिर ऐसे नॉर्मल सब्ट्रैक्शन जैसे करते हैं वैसा करेंगे। तो यहाँ ज़ीरो से एट माइनस नहीं कर सकते तो यहाँ से वन बोरो करेंगे, टेन माइनस एट टू, नाइन यहाँ पे होगा, नाइन माइनस सेवन टू, यहाँ फिर थ्री होगा, तो थ्री माइनस थ्री ज़ीरो, पॉइंट नीचे आ जाएगा। सिक्स से नाइन माइनस नहीं कर सकते, एक वन बोरो करेंगे सिक्सटीन, तो सिक्सटीन माइनस नाइन सेवन।
यहाँ सिमिलरली लाइक Decimals में कन्वर्ट करेंगे, 45.6 को 45.600 करेंगे, फिर सब्ट्रैक्शन करेंगे। यहाँ सिमिलरली 22.05 को 22.050 करेंगे और नॉर्मल जैसे सब्ट्रैक्शन करते हैं करेंगे। यहाँ 90.04 है, यहाँ 71.084 है, तो 90.04 को एक ज़ीरो लगा के ये दोनों को फिर हम सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करने के बाद। यहाँ सिमिलरली 200.17 है और यहाँ पे 174.5 है, तो एक ज़ीरो लगाएंगे, दोनों लाइक डेसिमल हो जाएंगे, फिर नॉर्मल सब्ट्रैक्शन हम लोग करेंगे। इसमें इतना कुछ एक्सप्लेन करने को है नहीं, बस वही लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करना है और जैसे हम लोग होल नंबर को सब्ट्रैक्ट करते हैं सिमिलर प्रोसेस में सब्ट्रैक्शन करना है और नीचे डेसिमल पॉइंट को ले आना है, बस इतना ही प्रोसेस है। अभी ये properties of subtraction of decimal numbers देखेंगे। किसी भी नंबर से जीरो माइनस करने से सेम नंबर आता है, तो ये वर्कशीट 5 उसके ऊपर ही बेस्ड है। ये एकदम बेसिक है। तो जैसे four one four hundred thirteen point five minus zero करने से 413.5 आता है, तो 11.8 माइनस ज़ीरो करने से 11.8 आता है। ये बेसिक्स ही है। अभी इस चैप्टर के वर्ड प्रॉब्लम्स करेंगे। वर्कशीट 6 में वर्ड प्रॉब्लम्स है। ये 5 वर्ड प्रॉब्लम दिए गए हैं। ये फर्स्ट क्वेश्चन है, राजू को 60 रुपीज़ पॉकेट मनी अपने फादर से मिला एंड वो 16.50 स्पेंड किया ऑन आइसक्रीम, तो उसके पास कितना पैसा बचता है? तो इसको ऐसे लिखेंगे, money Raju has rupees 60, money Raju spent rupees 16.50, इतना मनी राजू ने स्पेंड किया on ice cream, money Raju spend on ice cream. तो मनी लेफ्ट विथ राजू, ऐसे लाइन देंगे, माइनस का साइन देंगे, दोनों को माइनस करेंगे। तो यहाँ पे जैसे 60 है तो यहाँ पे 16.50 है, तो 60 के बाद पॉइंट दे के दो ज़ीरो लगाएंगे ताकि लाइक डेसिमल में कन्वर्ट हो जाए। फिर दोनों को माइनस करेंगे ऐसे, तो माइनस करने से हमें ये आंसर मिलता है। ज़ीरो नीचे आएगा, ज़ीरो से 5 माइनस नहीं कर सकते तो 6 से बोरो करेंगे, तो 10 माइनस 5 5, पॉइंट को नीचे लाएंगे, यहाँ 9 होगा, 9 माइनस 6 3, और यहाँ पे 5 होगा, 5 माइनस 1 4, तो 43.50 आंसर है। तो money left with Raju is rupees 43.50।
ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mrs Renu 2.750 litres of milk लाई, तो 1.5 लीटर्स उसमें से यूज़ की to make curd, find the quantity of milk left. तो ऐसे लिखेंगे, litres of milk Mrs Renu bought equal to 2.750, litres of milk use for making curd 1.5, litres of milk left equal to, यहाँ लाइन लगाएंगे, फिर दोनों को माइनस करेंगे, क्योंकि ये 1.5 है, इसको लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए दो ज़ीरो लगाएंगे, फिर 2.750 से 1.500 माइनस करेंगे तो हमें ये आंसर मिलता है। Therefore quantity of milk left with Mrs Renu is 1.250 litres. ये थर्ड क्वेश्चन है, राहुल का वेट 52.525 केजी है, his brother weighs 4.5 KG less than Rahul, उसके ब्रदर का वेट उससे साढ़े चार किलो कम है। Find the weight of his brother. तो पहले वेट ऑफ राहुल लिखेंगे, weight of Rahul's brother is less than Rahul's weight by 4.5 KG. फिर weight of Rahul's brother equal to दोनों को माइनस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे 0.525 है और यहाँ पे 0.5 है, तो लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे दो ज़ीरो लगाएंगे, फिर दोनों को माइनस करने के बाद ये 5 माइनस 0 5, 2 माइनस 0 2, 5 माइनस 5 0, पॉइंट की जगह पर पॉइंट ये नीचे आएगा। 2 से 4 को माइनस नहीं कर सकते, एक 1 5 से बोरो करेंगे तो 12 माइनस 4 8, यहाँ 4 रहेगा तो ये 4 नीचे आ जाएगा। तो 48.025 आंसर है। Therefore weight of Rahul's brother is 48.025 KG. ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, Amit travel a distance of 15.55 kilometre, तो उसमें से वो 12.400 किलोमीटर बस से गया और बाकी जितने भी किलोमीटर बचे वो स्कूटर से गया। तो पूछा गया है find the distance covered by scooter, तो स्कूटर से वो कितना डिस्टेंस गया। तो टोटल डिस्टेंस ये है 15.55 kilometre, distance travelled by bus equal to 12.400 kilometre. तो डिस्टेंस ट्रैवल बाय स्कूटर यानी कि टोटल से हम लोग बस के डिस्टेंस को अगर माइनस करेंगे तो हम लोग को मिलेगा कितना डिस्टेंस वो स्कूटर से ट्रैवल किया है। तो यहाँ देखिए 12.400 है, यहाँ 15.55 है, तो एक ज़ीरो लगा के हम लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, फिर दोनों को माइनस करने से हमें 3.150 किलोमीटर मिलता है।
तो यहाँ डिस्टेंस ट्रैवल बाय स्कूटर लिखने के बाद इक्वल टू, फिर ये लाइन देंगे, माइनस का साइन देंगे, फिर माइनस करेंगे, जैसे zero minus zero zero, five minus zero five, five minus four one, point नीचे आ जाएगा, फाइव माइनस टू थ्री, तो three point one five zero kilometre है। फिर लास्ट में लाइन लगा देंगे, फिर therefore distance travel by scooter is three point one five zero kilometre. इसको ऐसे लिखेंगे। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेहा एक शॉप में एक डॉल को देखी तो उसका प्राइस वन सेवेंटी फाइव था, डॉल का प्राइस। उसके पास लेकिन साढ़े चार रुपये कम थे ख़रीदने के लिए, तो उसके पास कितना पैसा था ये पूछा गया है। तो इसको ऐसे लिखते हैं, cost of the doll rupees one seventy five, shortage of money Neha had to buy the doll equal to rupees four point five zero. तो money Neha had equal to, ये दोनों को माइनस करेंगे क्योंकि यहाँ पॉइंट के बाद दो डिजिट्स हैं, तो वन सेवेंटी फाइव को वन सेवेंटी फाइव में पॉइंट के बाद दो ज़ीरो लगाएंगे, फिर अभी दोनों को माइनस करेंगे, zero minus zero zero, zero minus five five, point नीचे आ जाएगा। तो यहाँ जैसे ज़ीरो माइनस फाइव है तो इसको नहीं कर सकते, तो यहाँ से वन बोरो करेंगे तो ये टेन हो जाएगा, टेन माइनस फाइव फाइव, यहाँ फोर रहेगा तो फोर माइनस फोर ज़ीरो, फिर ये सेवन और वन नीचे सिमिलरली वैसे ही नीचे आ जाएंगे। तो आंसर है rupees one seventy point five zero Neha के पास था डॉल खरीदने के लिए। अगर साढ़े चार रुपये ज़्यादा उसके पास होते तो वो डॉल खरीद सकती थी। तो ये हमारा वर्कशीट फोर, फाइव और सिक्स ख़त्म होता है। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में ब्रेन टीजर्स के क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगी। Thank you.